सवी संकटों का निवारन है लेकिन सही समय पर सही कारे के जरीए हम किसी भी संकट से बाहर आ सकते हैं सवप्रतम आपको अपने संकटों से डरना नहीं है क्या होता है लोग अपने संकट अपने जीवन में आने वाली परिशानियों से ऐसा डर जाते हैं कि पर उनका सामना करना ही छोड़ देते हैं वे उनके सामने आने से डरते हैं वे ये नहीं चाहते हैं कि वे अपनी जीवन की सच्चाईयों को जाने कि उनके साथ क्या हो रहा है लेकिन नहीं जीवन के संकटों का सामना कीजिए और हमेशा याद रखिए अपने जीवन में ऐसे लोगों से दूरी बना के रखिएगा जिन लोगों ने आपके जीवन में जैसे संकट हैं वैसे संकटों का कभी सामना किया ही नहीं है अगर आप ऐसे लोगों से अपने जीवन के लिए राय लेंगे अगर आप ऐसी लोगों पे अपने जीवन को निर्वर कर देंगे कि वो मेरे जीवन में कुछ बदलाव कर दें तो ऐसा कुछ नहीं हो सकता आपको अपने जीवन की जिम्यदारी खुद लेनी पड़ेगी आपको उन लोगों से राय नहीं लेनी है जिनका खुद का कोई वजूद नहीं है जिनोंने अपने जीवन में कुछ भी नहीं कर पाया और रही बात संकट से निकलने की तो उसका एक मात्र सूत्र है खुद पर विश्वास करना खुद पर विश्वास करने में इतनी ताकत है अपने एक कहानी जरूर सुनी होगी इसमें एक प्रेमी ने अपनी पत्नी की मृत्यू की आग में हतोड़े और छेनी की मदद से एक पूरा पहार तोड़ डाला अगर आपको उनका नाम पता है तो आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखते हैं अब आप सोचो कि ये चीज जो कई लोगों के लिए भी करना मुम्किन नहीं है एक इनसान ने सिर्फ अपने उपर बिश्वास रखकर और अपने बदले की आग में जल कर उस बिशाल पहार को तोड़ डाला तो खुल मिला करके अपने उपर बिश्वास रखो अपने इश्वर पर बिश्वास रखो जिनको आप पूछते हो और निश्चीति आपके जीवन से हर प्रकार की समस्या दूर हो जाएगी मिलते एक नई वीडियो में तब तक के लिए जै श्री गृष्णा